मैं विशेश रुप से मानिये डॉक्टर मनमौन सिंग जी का स्मरण करना चाहूंगा छेएक बार इस सदन में वो अपने मुल्लेवान विचारों से और नेता के रुप में भी और प्रतिपक्ष में भी नेता के रुप में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है वैचारिक बद्वेद कभी बहास में चिटा कसी वो तो बहुत अल्पकालिन होता है लेकिन इतने लंबे अर्षे तक जिस प्रकार से उन्होंने इस सदन का मारदर्शन किया है वो हमेशा हमेशा जब भी हमारे लोक कंत्र की चर्चा होगी तो कुछ मानिय सतस्यों की जो चर्चा होगी उसमें मानिय डॉक्टर मनमोन सिंग की योगदान की चर्चा जुरूर और मैं सभी सांसदों से चाहिए इस सदन में हो या उस सदन में हो जो आज है वो चाहिद भविश में आने वाले हैं मैं उनसे जरूर कहूंगा कि ये जो मानिय सांसद होते हैं किसी भी दल के क्यों नहों लेकिन जिस प्रकार के उन्होंने अपने जीवन को कंड़क किया होता है जिस प्रकार की प्रतिभा के दर्शन उन्होंने अपने कारकाल में कराए होते हैं उसका हमने एक गाइडिंग लाइट के रूप में सिखने के लिए प्रयास करना चलिए मुझा आद है उस सदन के अंदर लास्ट दिनों में एक वोटिंग का आउसर था विशे तो में छूट गया मेरा लेकिन पता था कि विजय ट्रेजरी मैंड की होने वाली अंतर भी बहुत था लेकिन डॉक्टर मनमौन सिंग जी विलचेयर में आए वोट किया एक सांसद अपने दाईत्व के लिए कितना सजग है उसका वो प्रेरक उदार्ण था इतना ही नहीं मैं देख रहां था कभी कमिटी के चुनाव हुए कमिटी मेंबर्स के वो विलचेयर में भोड देने आए सवाल यह नहीं है कि वो किसको ताकत देने के लिए आए थे मैं मानता हूँ वो लोकतंत्र को ताकत देने आए थे और इसलिए आज विशेस रुप से मैं उनके दिरगायू के लिए हम सब की तर्ब से प्रांथना करता हूँ वे निरन्तर हमारा मारदर्शन करते रहे हमें प्रेणा देते रहे है